Hello friends, welcome to my channel the Flavour Feast. आज हमारा रेसिपी है मूंग दाल एंड डालिया की Weight Loss Khichdi. Moong dal and dalia में बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन एंड फाइबर रहता है, जो कि वेट लॉस करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। मूंग दाल ब्लड शुगर को रेगुलेट करने के लिए हेल्प करता है। जैसे कि आपको पता है, दालिया को हम लो कैलोरी सुपर फूड बोल सकते हैं। इस डिश में हम बहुत ही ज़्यादा वेजिटेबल्स ऐड करेंगे फाइबर्स एंड मिनरल्स के लिए। मैंने यहाँ पे एक गाजर को छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखा है। सात से आठ फ्रेंच बीन्स को काट के रखा है। यहाँ पे मैंने ले लिया वन कप मटर, वन कप पालक जो मैं काट के रखी हूँ, एक टमाटो को छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखी हूँ। इस डिश के लिए आप आपके मनपसंद कोई भी वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं। ये डिश Weight Loss dish है, तो इसमें हम बहुत ही कम तेल यूज़ करेंगे। ये कुकर गर्म होने के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर लूँगी टू टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पे मैं ऐड कर लूँगी वन फोर टेबलस्पून हींग, जो कि डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। ऐड कर लूँगी हाफ टेबलस्पून जीरा। दोस्तों, जीरा भी डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, तो Weight Loss dish में जीरा भी ऐड होना चाहिए। ऐड कर लूँगी वन चॉप किया हुआ ओनियन। अगर आप जैन डिश बनाना चाहते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। ओनियन को थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे जब तक ना इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाता है। इसमें ज़्यादा कुछ मसाला यूज़ नहीं होता है। अभी हम यूज़ करेंगे हाफ टेबल स्पून अदरक एंड ग्रीन चिलीज। इसमें रेड चिली यूज़ नहीं होता है। ऐड कर लूँगी हाफ टेबल स्पून चॉप किया हुआ अदरक, चॉप किया हुआ दो ग्रीन चिलीज। अभी ये सबको 40 टू 45 सेकेंड्स के लिए भून लेंगे। 40 टू 45 सेकेंड्स के बाद ऐड कर लूँगी चॉप किया हुआ टमाटो। दोस्तों, ये डिश जितना हेल्दी है उतना टेस्टी भी है।
ऐड कर लूँगी half tablespoon turmeric powder. Mix कर लूँगी अच्छे से एंड थोड़ी देर तक इसको भून लेंगे जब तक ना टोमेटो सॉफ्ट हो जाता है। अभी एक एक करके सारे वेजिटेबल्स अब यहाँ पे ऐड कर लेंगे। फर्स्ट मैं ऐड कर लूँगी गाजर, उसके बाद मैं ऐड कर लूँगी फ्रेंच बीन्स, ऐड कर लूँगी मटर, अभी ऐड कर लूँगी पालक। अभी एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। थोड़ी देर तक सब्जी को भून लेने से सब्जी का जो रो एक स्मेल रहता है वो चला जाएगा। ऐड कर लूँगी वन कप मूंग दाल, जिसको मैं दो से तीन घंटा तक भिगो के रखी थी। ऐड कर लूँगी वन कप दालिया, जिसको मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो के रखी थी। अगर आप बड़े दाने के दालिया यूज़ करते हो तो फिर इसको 40 से 45 मिनट्स तक भिगो के रखना पड़ेगा। अभी मैं ये सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी। ऐड कर लूँगी सबसे important ingredients salt as per taste. दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। ऐड कर लूँगी 500 ml जैसा पानी। दोस्तों, इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा क्योंकि मूंग दाल एंड दालिया फूल के जो पानी है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड कीजिए।
यहाँ पे थोड़ा और पानी ऐड कर लूँगी मैं। अभी प्रेशर कुकर में तीन सीटी लगाएंगे। तीन सीटी लगाने के बाद हम वेट करते हैं ताकि प्रेशर अपने आप कम हो जाए। अभी प्रेशर कुकर का लीड ओपन करके मैं ऐड कर लूँगी चॉप किया हुआ धनिया पत्ता। धनिया पत्ता ऐड करने के बाद मैं लास्टली एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी खिचड़ी को। खिचड़ी बहुत ही अच्छा दिख रहा है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं ये हेल्दी डिश बहुत ही आसानी से बन गया है। अभी सर्विंग बोल में हल्का सा धनिया पत्ते से गार्निश कर लेते हैं। अब गर्मा गर्म खिचड़ी के साथ सलाद नहीं तो खीरा भी खा सकते हैं। ये डिश कोई भी एज के लोग खा सकते हैं। अगर घर में कोई बीमार है तो आप ये डिश बना के खिला सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी अच्छा लगा तो please like, comment and subscribe my channel.